Welcome to science Masti. Science Masti के ऑनलाइन क्लासेस में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। और कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में अभी तक हम लोगों ने पढ़ा था नर्वस सिस्टम के बारे में। हम लोग पढ़ रहे हैं human human control and coordination में ह्यूमन नर्वस सिस्टम के बारे में। जैसा कि हम कंट्रोल कोऑर्डिनेशन के बारे में पढ़े थे कि स्टिमुलस के प्रति रिएक्ट करने के लिए जो एक सिस्टम तैयार होता है, जो एक पूरा ऑर्गन का सिस्टम तैयार होता है, उसे उसको जिस व्यवस्थित ढंग से हम लोग कंट्रोल करते हैं, कोऑर्डिनेट करते हैं, उसमें ह्यूमन के ह्यूमन में दो चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है। एक है एक है नर्वस सिस्टम और दूसरा है endocrine ग्लैंड का। तो हम लोग नर्वस सिस्टम को पढ़ा था कि नर्वस सिस्टम के में दो तरह से पूरे शरीर में है। एक है सी एन एस अर्थात सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो कि माइंड और स्पाइनल कॉर्ड से होकर था। उसके बाद है सेंट्रल नर्वस सिस्टम के बाद हम लोग के पास था आ, आ, ये पेरिफेरल नर्वस सिस्टम जिसमें ऑल टाइप्स ऑफ नर्वेज आ रहे थे। तो इस तरह से हमने brain, spinal cord, all type of nerves के बारे में पढ़ा था। अब दूसरा जो आता है वो है कि हमारे बॉडी में हार्मोन्स जनरेट होते हैं। अब हार्मोन्स जनरेट कहाँ से होते हैं? तो हार्मोन्स एक केमिकल सबस्टांसेज होते हैं जो कि विभिन्न ग्लैंड जो हमारे बॉडीज में होते हैं उनसे वो स्रावित होते हैं। जैसे टंग, और यहाँ से देखते होंगे आप लोग स्लेवरी स्लेवरी ग्लैंड होता है टंग के आसपास, और स्लेवरी ग्लैंड से सलाइवा निकलता है, जो कि सलाइवा का यूज हम लोग खाना को खाने को पचाने में करते हैं, डाइजेशन में करते हैं। खाना का अर्धपाचन सलाइवा के द्वारा किया जाता है। उसमें भी हम लोग देखते हैं कि सलाइवा एक थोका के रूप, एक नली के रूप में, डक्ट के रूप में आता है। तो ये जो डक्ट के रूप में आता है सलाइवा, जो डक्ट के रूप में आता है, इसे ही हम लोग हम लोग exocrine कहते हैं। अर्थात हार्मोन पहले समझ लो कि हार्मोन क्या है, केमिकल सबस्टांसेज है जो कि जिम्मेवार होता है हमारे में मुँह छाने का, स्टोमक स्टोमक के नीचे जो स्टोमक के ऊपर जो पेन क्रीज होता है, ब्लड शुगर को कंट्रोल करने का, हम कैसे किससे किसके प्रति क्या सोचते हैं नहीं सोचते हैं, इन सभी के लिए जो जो जिम्मेदार होता है वो होता है हार्मोन्स। तो आगे क्लासेस में उसके बारे में पढ़ेंगे। तो हार्मोन्स के बारे में समझ रहे हैं ये चीज़। अब आता जो है कि हमारे बॉडी में जो विभिन्न ऑर्गन्स होते हैं, जो ग्लैंड होते हैं, वो दो तरह के दो तरह के दो तरह के होते हैं। एक होता है exocrine, एक होता है endocrine ग्लैंड। Exocrine ग्लैंड वो हुआ वो हुआ जो अपना जो केमिकल सबस्टांसेज होता है वो डक्ट के रूप में, एक थोका के रूप में जमा दे, सेक्रेट करता है। और endocrine वो हुआ जो सीधा टीजर्ट कर देता है ब्लड में ही, सीधा क्या करता है, ब्लड में। तो एग्जाम्पल exocrine के हो गए आपके पास जो जो स्लाई, सलाइवा है वो। चलिए हम लोग इसका बिना किसी देरी किए पहले इसको पढ़ने की और समझने की कोशिश करते हैं। हार्मोन्स देखिए, hormones are the chemical substance which coordinate the activity of living organism and also their growth. Hormones क्या एक केमिकल सबस्टांस है जो कि कोऑर्डिनेट करता है activity of living organism and also their growth, और उसके ग्रोथ को भी। Hormones are made inside the body of an organism in very small amount. Hormones जो होते हैं बॉडी के बनता है इनसाइड the body, और वो भी क्या है, वेरी स्मॉल अमाउंट में, बहुत कम अमाउंट में, बहुत कम, कम मात्रा में बनता है। The various characteristic of hormones are given below. अब इसका जो बहुत सारा कैरेक्टरिस्टिक्स है उसके बारे में हम लोग समझते हैं। The hormones are secreted in a small amount of the endocrine gland. तो हार्मोन्स क्या होते हैं, सेक्रेटेड होते हैं स्मॉल अमाउंट में, कहाँ पे, endocrine ग्लैंड में सेक्रेट होते हैं, endocrine ग्लैंड में सेक्रेट हो, होते हैं। उसके बाद है the humans are are poured directly into the blood. The hormones are poured directly into the blood and carried throughout the body by blood circulatory system. Hormone जो होते हैं वो सीधा ही पोर्ट कर दिया जाता है, सीधा ही डायरेक्टली कहाँ पे, ब्लड में, और ब्लड से वो सर्कुलेटरी सिस्टम द्वारा पूरे, पूरे बॉडी में जाता है। The hormones have their effect. Hormones का क्या होता है, उनका अपना इफेक्ट होता है at the sites different from the sites where they are made, where they are made, so they are also called chemical messenger. Hormones का जो होता है अल, uh, जहाँ पर वो, जहाँ पे वो सेक्रेट होता है, जहाँ से वो निकलता है, उसको छोड़, उस, उसके जगह से लेकर दूसरे जगह तक में अलग अलग टाइप, अलग तरीके का, अ, अलग तरीके का उसका क्या होता है, वर्क होता है। इसलिए इसको केमिकल मैसेंजर भी कहते हैं, अर्थात काम बना कहीं पे और वर्क किया कहीं और पे। The hormones have their effect. Hormones का ये हो चुका है। The hormones act on a specific tissue और ऑर्गन्स कॉल्ड टारगेट ऑर्गन्स। जो हार्मोन्स होते हैं वो स्पेसिफिक टिश्यू और ऑर्गन पे काम करते हैं, जिसका नाम होता है target organs. The hormones coordinate the activity of the bodies and its growth. Hormone क्या करता है, एक्टिविटी को कोऑर्डिनेट करता है और इसके ग्रोथ, बॉडी के ग्रोथ पर भी डिपेंड करता, काम करता है। अब चलिए हम लोग पढ़ते हैं Endocrine gland, a gland is a structure which secrete a specific substances. एक ग्लैंड क्या है, एक स्ट्रक्चर है जो कि स्पेसिफिक, स्पेसिफिक क्या करता है, स्पेसिफिक सबस्टांसेस और सब, सबस्टांस और सबस्टांसेस को सिक्रेट करता है बॉडी में। A gland is made up of, of group of cells. एक ग्लैंड जो होता है made up of group of cells और टिश्यूज होता है। They are two type of gland in the body. यहाँ पे हमारे पास टू टाइप ऑफ, अ, ग्लैंड है इन द बॉडी। जैसे देखो यहाँ पे एक ग्लैंड क्या है, ये सलाइवरी ग्लैंड है। एक ग्लैंड क्या है यहाँ पे, तो, अ, इसमें देखिए जैसे यहाँ पे दिया हुआ है, ध्यान से देखिएगा, ये, ये आपको दिखाया हुआ है इसका, अ, ग्लैंड्स है और इसी ग्लैंड से सलाइवा का सेक्रेशन होता है। तो इस तरह से हम ये बात को समझ रहे हैं कि किस ग्लैंड से क्या चीज़, अ, कैसे ये सेक्रेट होता है। अब दो तरह के ग्लैंड है हमारे बॉडी में, exocrine और endocrine, जिसको मैंने पहले ही बोला था। चलिए अब exocrine और endocrine के बारे में समझते हैं हम लोग। देखिए exocrine gland and endocrine gland, दो तरह के ग्लैंड है। A gland which, a gland which secrete its product, product into duct, जो कि एक ग्लैंड जो कि अपना प्रोडक्ट किस चीज़ में डक्ट के रूप में सेक्रेट करता है into is called an exocrine gland. वो क्या कहलाता है, exocrine ग्लैंड कहलाता है। For example salivary gland, example इसका है सलेवरी ग्लैंड का। A gland which do not have a duct and secrete its product directly into the body stream is called an endocrine gland. और एक ग्लैंड जिसके पास जो कि जो अपना ऑर्गन से, जो अपना, अ, प्रोडक्ट से, अ, प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करता है, उसके वह डक्ट में नहीं करता है, डायरेक्टली ब्लड स्ट्रीम, अ, ब्लड में भेजता है, तो वो कहलाता है आपको endocrine gland. Endocrine, endocrine gland are ductless gland. अच्छा सर, सीधी सी बात है कि जिस जो डक्टलेस है वो endocrine है और जिसके पास डक्ट है वो exocrine है। चलिए, an endocrine gland secrete a chemical substances called hormones. एक endocrine ग्लैंड जो होता है सेक्रेट करता है एक केमिकल सबस्टांस जिसको हम लोग कहते हैं हार्मोन कहते हैं। क्या कहते हैं हम लोग? हार्मोन कहते हैं। A structure group of cells और tissue which makes hormones in the body is called an endocrine gland. एक सबस्टांस, ए सबस्टांस या ग्रुप ऑफ सेल्स और टिश्यू, ग्रुप ऑफ सेल और टिश्यू हो, हो जो कि हार्मोन्स बनाता है बॉडी के, बॉडी में, उसको हम लोग endocrine ग्लैंड करते हैं। तो आपके पास बहुत सारा डिफिनेशंस हो गया, किसी एक डिफिनेशन को जरूर याद रखना। Hormones are a kind of chemical messenger. Hormone क्या है? एक काइंड ऑफ केमिकल मैसेंजर है। Hormones are a kind of chemical messenger. Some of gland in our body have both endocrine and exocrine crine function. कुछ बॉडी जो होते हैं हमारे, हमारे, हमारे शरीर में, उसके पास दोनों तरह के फंक्शन होते हैं। फॉर एग्जांपल एक है टेस्टेज। अब टेस्टेज क्या होता है उसका फिगर हम बताएंगे, ऐसे नहीं बता सकते हैं उसको। तो टेस्टेज से क्या होता है ना कि वो एक्साइटमेंट के लिए केमिकल मैसेंजर का भी काम करता है, और उसके बाद दूसरा जो वो काम करता है स्पर्म को, स्पर्म को सेक्रेट करता है, मेल सेक्स हार्मोन होता है वो, तो स्पर्म को सेक्रेट करता है। और दूसरा चीज़ की एक्साइटमेंट में भी उसका बहुत बड़ा योगदान, वो एक्साइटमेंट में भी वो कुछ हार्मोन्स को हम लोगों के लिए सेक्रेट करते हैं, जिससे कि एक्साइटमेंट आते हैं। उसके बाद आता है Some of gland in our body have both exocrine and endocrine. The testes are gland which act as endocrine gland endo and secrete hormones called testosterone. Secrete करता है जो हार्मोन वो टेस्टोस्टेरोन होता है। आगे हम टेस्टोस्टेरोन के क्या वर्क होता है इसके बारे में पढ़ेंगे। They act as, as exocrine gland and release sperm male sex cell into the duct. और मेल सेक्स सेल डक्ट के रूप में, डक्ट के रूप में अर्थात एक ठोका के रूप में, ट्यूब के रूप में उसको, उसको, उसको तुमको शरीर में सेक्रेट करता है। तो हम लोग समझ गए कि जो टेस्टेज होता है मेंस में मेल सेक्स मेल सेक्स हार्मोन कहलाता है। मेल सेक्स हार्मोन, हार्मोन टेस्टोस्टेरोन को सेक्रेट करता है और ये काम करता है endocrine और exocrine दोनों के रूप में। सिमिलरली इसी प्रकार जो ओवरीज होता है आर ग्लैंड्स, ओवरीज जो वुमेन्स में होता है which act as endocrine gland, जो कि endocrine ग्लैंड के लिए कई तरह काम करता है। सेक्रेट the hormones ओस्टो, ओस्टो, ओस्टेजन, जिसको ओस्टे, ओस्टोरेजन भी पढ़ा जाता है, एस्टोरेजन भी पढ़ा जाता है या ओस्टोरेजन, ओस्टोरेजन भी पढ़ा जाता है, एंड प्रोज, प्रोजोस्टेरोन। अब ये सब जो होता है, जो मेल, जो फीमेल में जो जो वर्क्स, जो जो डिफरेंसेज आ जाती है मैन से, जैसे फीमेल में मुस्टैच नहीं होते हैं तो वो तो, वो तो मेल सेक्स हार्मोन नहीं पाए जाने के कारण होता है। उसके बाद जो उनके लिए मैमेली, मैमेलिय ग्लैंड से बहुत सारे चीज़ होते हैं जिसको आगे के हम लोग डिस्कस करते हैं अगले वीडियोज में। हार्मोन्स का पूरा एक चार पाँच ठो पूरा एक क्लास ही है जो कि आपको आगे पढ़ने को मिलेगा। They act as endocrine gland and release ova और एग्स। और ये क्या करते हैं, endocrine ग्लैंड की तरह भी का, काम करते हैं, exocrine की तरह काम करते हैं। और ओवा एक, एक, एक सेल का फॉर्मर कर, फिर में, अथी, फॉर्मेशन करते हैं जो कि फीमेल सेक्स सेल है इनटू the duct. अब यही चीज़ रिप्रोडक्शन में, अ, काम आता है। जो मेल का स्पर्म है, जब वो मेल का स्पर्म, अ, निस-, अ, स्पर्म, अ, का जो, अ, कॉम्बिनेशन होता है एक सेल के साथ, तब जाकर एक जिमे, अ, ज-, जाइगोट का बनता है, फिर उससे कैसे बेबी जन्म लेता है, वो रे-, रिप्रोडक्शन में आप लोग पढ़िएगा। The endocrine, the endocrine system, a group of endocrine gland which pro-, produces various hormones is called an endocrine system या हार्मोनल सिस्टम। एक ग्रुप ऑफ endocrine ग्लैंड जो कि प्रोड्यूस करता है various hormones is called an endocrine system, system और हार्मोनल सिस्टम। इसको इंडन, इसको endocrine सिस्टम भी कर सकते हो और हार्मोनल सिस्टम भी कर सकते हो। In addition to nerve system, the endocrine system also help in coordinating the activity of our body. Nerve system के जोड़ने पर endocrine सिस्टम जो होता है, है एक एक्टिविटी का एक्टिविटी हमारे शरीर के लिए भी करता है, जो कि कोऑर्डिनेटिंग का करता है। नर्व, नर्वस सिस्टम से भी हार्मोनल सिस्टम जुड़ता है और इस तरह से ये भी काम करता है कोऑर्डिनेशन में। The endocrine gland present in the human body are, human body are pineal gland, pineal gland के बाद hypothalamus gland, pituitary gland, thy-, thyroid gland, parathyroid gland, parathyroid gland, उसके बाद थाइमस ग्लैंड, पैनक्रियाज ग्लैंड। अब आता है adrenal gland, testes in males and ovaries in females. Testes किसमें होते हैं? मेल्स में, और ओवरीज होते हैं फीमेल्स में। चलिए, इतने तो ग्लैंड्स, इतने तो, अ, इतने तो हार्मोन्स, अ, तुमको ग्लैंड्स है जिससे, जिससे कि, अ, हार्मोन सेक्रेट होते हैं। अब कौन हार्मोन कैसे सेक्रेट होता है, क्या वर्क होता है, ये सारे अगले वीडियो में पढ़िएगा आप लोग। The hormone produced by, by endocrine gland act as a messenger between the nervous system and the organ of our body. अ, जो हार्मोन प्रोड्यूस होता है हमारे endocrine, endocrine ग्लैंड में, वो वर्क करता है आपको किस चीज़ का वर्क करता है, केमिकल मैसेंजर का, अ, ऑर्गन और, और नर्वस सिस्टम के बीच में। क्योंकि यह सिर्फ आपको एक सेंसेशन देगा। फॉर एग्जांपल, कोई, कोई चीज़ हम देखते हैं और हमारे अंदर किसी अलग तरह की भावना आती है, तो वो क्या होता है, वो हार्मोन सिक्रेट हुआ। अब वो हार्मोन्स हमारे ऑर्गन को बताया कि भाई तुम ऐसा फील कर रहे हो, और वो ऑर्गन क्या किया, नर्वस के द्वारा माइंड को बताया, माइंड उसके बारे में सोचना शुरू कर दिया।
There are two adrenal gland in our body. हमारे बॉडी में दो ठो एड्रिनल ग्लैंड है, जो कि किडनी, जो किडनी होता है उस किडनी के, किडनी पे पाया जाता है। और एड्रिनल ग्लैंड से ही एड्रिनल, एड्रिनल ग्लैंड से ही एड्रेनालिन हार्मोन का स्राव होता है। एड्रे, क्या, कौन सा हार्मोन का, तो इसका नाम है एड्रेला, एड्रेनालाइन हार्मोन, एड्रेनालाइन हार्मोन। अब इसका क्या काम होता है देखो, जैसे कि हम लोग को बहुत डर लग रहा है, बहुत डर लग रहा है, इस समय में एड्रेनालाइन हार्मोन, हार्मोन सेक्रेट होता है। इ-, इसका काम क्या होता है कि यह तुम्हारे बॉडी के हार्ट बीट इस सबको बहुत तेज़ी से करता है, जिससे कि शरीर एक्साइटेड स्टेट में आ जाता है। अब जैसे मानो कुत्ता हमारे पीछे दौड़ा है तो उस कंडीशन में हमको फियर लगेगा, एड्रेनालाइन हार्मोन निकलेगा और वो क्या करेगा, हमारे बॉडी को इतना एनर्जेटिक कर देगा कि हम दौड़ना शुरू कर देंगे, दौड़ के निकल जाएंगे। गुस्सा के समय में देखो इतना ज़्यादा शरीर में एनर्जी आ जाता है कि आदमी लगता है पत-, पतला छितला काम करता है, लगता है कि आज, आज तो मार ही देगा, आज तो काट ही देगा। तो ऐसा क्यों होता है? ये एड्रेनालाइन हार्मोन के कारण होता है। तो इस पर अगर तुम्हारा जोर नहीं रहा है एड्रेनालाइन हार्मोन पर, तो तुम जानते हो तुम बहुत गलत काम भी कर सकते हो, किसी से पंगा ले सकते हो, किसी से झगड़ा कर सकते हो, हर वो गलत चीज़ कर सकते हो जो नहीं करना चाहिए। तो होप आप ये चीज़ को समझते होंगे कि इसको से, इसको कम से कम, अर्थात गुस्सा कम हो, डरो कम, तब तुम्हारा एड्रेनालाइन हार्मोन पे बस रहेगा, नहीं तो ट्रक की तरह दौड़ाएगा तुमको। There are two adrenal glands in our body, one of top of each kidney. The adrenal gland makes adrenaline hormone, increasing of heartbeat, blood pressure and muscles work. The adrenaline hormone prepares our body to function at maximum efficiency during emergency situation like danger, anger, ex-, excitement, etc. समझ गए बात को? The adrenal hormone prepares our body to run away very very fast from a frightened object. Similarly, it is the adrenal hormone which repairs our body to fight an enemy. Enemy मतलब कि, कि एड्रेनल हार्मोन क्या करता है, हमारे बॉडी को तैयार करता है कि भाई हाँ किसी दुश्मन से लड़ना है तो इसमें भी काम इसी का रहेगा, भाई एनर्जी देता है ना। The cam-, the complete coordination in the human body is achieved by the nervous system and endocrine system working up together. जो complete coordination होता है human body में वो achieved होता है nervous system और endocrine system के एक साथ वर्क करने से। होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो, समझ में आया हो, जो भी आया हो ना आया हो सब बताया हमें ज़रूर।